Hi everyone, I welcome you all to Sleepy Classes and I hope आप सारे स्वस्थ हैं और अपने साथ साथ अपने परिवार वालों का भी ध्यान रख रहे हैं और आपकी फैमिली में भी सारे सेफ हैं, साउंड हैं और आप अपनी प्रेपरेशंस का भी उतने ही अच्छे ढंग से तैयार कर रहे हैं, राइट? बिकॉज हमारा एग्ज़ाम कभी भी हो सकता है और यस, अकाउंट्स के साथ साथ बाकी सब्जेक्ट्स भी कर रहे हैं। और चलिए हम इस पे फोकस डालते हैं अपनी इम्पोर्टेंट एमसीक्यू सीरीज़ के बारे में जो कि है गैप की, राइट? और ये वीडियो किन स्टूडेंट्स के लिए बनाई जा रही है? For the ones who are preparing for UPSC EPFO exam. Alright, जिनको नहीं पता उनके लिए मैं बताना चाहती हूँ कि एग्जाम जब भी होगा तो आपको पंद्रह दिन पहले पता चल जाएगा। You will be informed fifteen days before the exam. For example, um, इस दिन एग्जाम है, कुछ, कुछ भी दिन हो सकता है, उसके पंद्रह दिन पहले ना, मतलब आधा महीना पहले तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ मेरे पास इतना समय है। तो मैं चाहती हूँ कि जी ये जो समय है ना, इसमें आप सिर्फ और सिर्फ रिवाइज करें, राइट? और बाकी के दिन में हम कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी हमारा सारा का सारा हो जाए उससे पहले। Alright, let's begin. And हाँ, एक और चीज़ है, आप में से कई पूछ रहे थे कि अगर अकाउंटेंसी को और डिटेल में समझना हो, बिकॉज, um, हमें मतलब अकाउंटेंसी देखिए इतना वास्ट सब्जेक्ट है, इतनी मोटी मोटी बुक्स आती हैं इस चीज़ की। हालाँकि मैंने अपनी वीडियोस में जितना मैंने कराया है उतना आपको डिटेल में समझाने की कोशिश करी है, लेकिन उसके अलावा अगर आप कोई इन्फॉर्मेशन चाहते हैं ना, तो देखिए जो हमें कॉलेज में या स्कूल में, स्कूल में देखिए इलेवेंथ ट्वेल्थ और कॉलेज की बात करें तो बीकॉम की बुक्स है ना, बीकॉम अगर इससे भी ज़्यादा इंटेंस लेवल चाहते हैं पढ़ाई का तो एमकॉम देख सकते हैं। वैसे इतना ही बहुत होगा, सफिशिएंट होगा आपके लिए इलेवन ट्वेल्थ और बीकॉम की अकाउंट्स के बुक्स। अगर आपकी कोई फ्रेंड है या अगर आप में ही, आप में से ही किसी ने की हो या तो कॉमर्स में किया हो अपना ग्रेजुएशन वगैरह, तो वो बुक्स सफिशिएंट है, मतलब उनसे आप पढ़ सकते हैं इसके अलावा, इन वीडियोस के अलावा। ऑलराइट, चलिए स्टार्ट करते हैं। First question of the day, question hundred and seventy fourth. इसका ये मतलब है पिछली वीडियोस तक, मतलब काफ़ी वीडियोस आई हैं, पूरी की पूरी सीरीज है, वन सेवेंटी थ्री क्वेश्चंस हमने कर लिए हैं और जल्द ही दो सौ क्वेश्चंस हो जाएंगे, डबल सेंचुरी हो जाएगी अपनी। Okay, question number one hundred and seventy four, debenture premium can not be used to या can not be used for write off discount on issue of shares at debentures, write off premium on debentures, या पेइंग डिविडेंड्स, या ऑल ऑफ द अबव। चलिए अच्छे से सोच के बताना है कि डिबेंचर प्रीमियम कहाँ यूज नहीं कर सकते। ऑलराइट, <clears throat> ओके, चलिए इसका आंसर चेक करते हैं। इसका आंसर क्या होगा अपना? The answer of this question is C, paying dividends. Debenture premium, देखो सबसे पहले ये जानने की जरूरत है कि डिबेंचर प्रीमियम क्या होता है। जिसको पता है वेल एंड गुड, जिसको नहीं पता देखो, अम, आपकी ये ऑर्गेनाइजेशन है, राइट, ये डिबेंचर्स इशू करती है, राइट, डिबेंचर्स इशू किए इसने। फॉर एग्जाम्पल एक डिबेंचर की फेस वैल्यू अगर दस रुपया थी और ऑर्गेनाइजेशन ने, जो भी आपकी कंपनी है, उसने डिबेंचर बारह रुपए का इशू किया, मतलब ये थी आपकी फेस वैल्यू और बारह रुपए जो आपका है इशू प्राइस। देखो जिस चीज में इशू किया लोग उसी पैसे में खरीदेंगे, मतलब लोगों, लोग बारह रुपए में खरीदेंगे, दस रुपए में उनके पास चॉइस ही नहीं है। तो आपको नहीं लगता ये दो रुपए आपको एक्स्ट्रा मिले हैं? ये एक्स्ट्रा टू रुपीज ये क्या है? This is your premium. Debenture पे मिलता है तो इस वजह से इसका नाम है डिबेंचर प्रीमियम। अब ये जो आप फंड इकट्ठा करते हैं ना अपने प्रीमियम से, यहाँ पे जो पैसा होता है जो रखा होता है हमने डिबेंचर प्रीमियम में, ये पैसा किस काम के लिए यूज नहीं हो सकता, ये था सवाल, right. Right of discount on issue of debentures. अच्छा, अगर मैं इसी के साथ साथ डिबेंचर्स इशू करता हूँ, फॉर एग्जाम्पल ये मैंने, अ, एक मतलब, अ, साल में, फॉर एग्जाम्पल ये जनवरी में किया और ये अप्रैल में किया, ठीक है। डिबेंचर्स अगर मैं अप्रैल में फॉर एग्जाम्पल दोबारा इशू करता हूँ और उसका प्राइस दस रुपए के तो थी, देखो फेस वैल्यू, लेकिन मैंने ना नौ रुपए का इशू किया। आपको नहीं लगता आप एक रुपया कम पे इशू कर रहे हैं? ये एक रुपया क्या है? One rupees is discount, discount दे रहे हैं ना लोगों को, अपने इन्वेस्टर्स को। तो ये आप इसको, इसका पैसा भी आपको रिकवर करना चाहिए ना, बिकॉज ये दस रुपए का था देखो और आप नौ रुपए का बेच रहे हैं। ये मार्जिन कहाँ से आप रिकवर करेंगे? डिबेंचर प्रीमियम से। पहली बात क्लियर हो गई। Okay, right of premium on redemption of debentures. अब तीसरा केस देखिएगा, ये पहला था, ये दूसरा था, अब थर्ड वन देखिए। मैं कलर चेंज करती हूँ पेन का डिफ्रेंसिएशन के लिए। रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर्स का क्या मतलब है? वापस करना, रीपे कर देना डिबेंचर्स को। अपना डिबेंचर्स मतलब उनकी फेस वैल्यू ना दस रुपया थी, आपने अपने जो डिबेंचर होल्डर्स थे, अब समय आ गया उनका पैसा वापस करने का, आपने दस रुपए का ग्यारह रुपए में उनको बेच दिया, लोग खुश कर दिया उनको। This is premium on redemption of debentures. तो यहाँ पे आप एक्स्ट्रा पैसा कहाँ से लेके आएँगे? कहाँ से लेके आएँगे? यहाँ से, डिबेंचर प्रीमियम जो यहाँ पैसा लगा होगा। तो इन दोनों के लिए तो यूज कर सकता हूँ। ये केस देखिए, पेइंग डिविडेंड्स।
पे आप आप ना डिबेंचर प्रीमियम से डिविडेंड पे नहीं कर सकते। अच्छा, इसका कारण है, मुझे एक बात बताएं, डिबेंचर्स पे एक ऑर्गेनाइजेशन अपने डिबेंचर होल्डर्स को क्या देती है? क्या देती है? इंटरेस्ट देती है, डिविडेंड नहीं देखी देती। ध्यान से सुनिएगा, इंटरेस्ट देती है। तो डिविडेंड किस पे मिलता है? शेयर्स पे। या तो वो प्रेफरेंस शेयर्स होंगे या इक्विटी शेयर्स होंगे, राइट? उस पे अपने को डिविडेंड मिलेगा। देखो यार, डिबेंचर की बात है तो वो डिबेंचर का प्रीमियम डिबेंचर की चीजों में यूज होगा, शेयर्स की चीजों में तो यूज नहीं होगा। इसी वजह से अगर आपने ये लॉजिक भी लगाया होता ना तो आपने आंसर पकड़ लिया था। इसका आंसर होगा अपना सी, <clears throat> राइट। और एक क्वेश्चन के साथ साथ मेरी कोशिश रहती है कि आपको बाकी सारे कॉन्सेप्ट्स में और क्लैरिटी डालने का, इस वजह से मेरा ये ध्यान नहीं रहता कि क्वेश्चन मैं भगाती रहूँ और बिल्कुल समझ ना आए आपको ना, क्वेश्चन कम हो जाए लेकिन हर चीज समझ में आए। Alright, this is my main focus. Moving on to the next question guys, 175th. When all the debentures are redeemed, मतलब वापस कर दिया, balance in the debenture redemption fund account, कहाँ ट्रांसफर होता है ये बैलेंस आपका? <clears throat> क्या ये कैपिटल रिजर्व में होगा, जनरल रिजर्व में होगा, profit and loss appropriation account में होगा, क्या इनमें से किसी अकाउंट में नहीं होगा? <coughs> ओके, चलिए आंसर चेक करें इस क्वेश्चन का। क्या लगता है इसका आंसर है अपना ए, कैपिटल रिजर्व। सबसे पहले ना मुझे एक बात बताएं, डिबेंचर्स अपने कहाँ शो होते हैं बैलेंस शीट में? ऑफ कोर्स लायबिलिटी साइड में होंगे शो, ठीक है, liability, equity and liability side में। डिबेंचर्स मेरी लायबिलिटी कौन सी है? क्या ये नॉन करंट लायबिलिटी है कि ये करंट लायबिलिटी है? कौन सी लायबिलिटी है? मुझे पता है आंसर आ चुका है, आपने मन में बता दिया है, it is non current liability, right. तो जब आप सारे डिबेंचर्स को दे देंगे, रिडीम कर देंगे, वापस कर देंगे, फिर भी डिबेंचर रिडेम्पशन आप ना फंड बना लेते हैं, रिडेम्पशन फंड। जब लोगों को वापस करना होता है ना पैसा, तो ये इस फंड से पैसा निकाल के आप उनको देते हैं। सब पैसा दे दिया, लेकिन फिर भी कुछ पैसा अगर बचा हुआ है वो कहाँ जाता है? जैसे डिबेंचर्स की नेचर कैपिटल नेचर के होते हैं लॉन्ग टर्म, वैसे ही अगर पैसा बचा है तो वो कैपिटल रिजर्व में जाएगा, राइट। ओके, जनरल रिजर्व में नहीं जाता है, प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन में तो बिल्कुल भी नहीं जाता है, और इसी वजह से नन ऑफ दीज नहीं है, बिकॉज अपना आंसर आ चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
It is a static question guys. Question 176. <clears throat> According to SEBI guidelines, a company will have to create debenture redemption reserve equivalent to the amount of dash percentage of debentures issued. 50%, 25%, 70% की 100%. क्वेश्चन समझ में आया ना अपना क्या है? चलिए करिए इसको, अटेम्प्ट करिए, फिर हर चीज समझाऊँगी। You have 10 seconds. Okay, चलो देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। It is B, 25%। Question समझते हैं क्या है, पहले देखो क्या लिखा हुआ है। According to SEBI guidelines, SEBI की फुल फॉर्म क्या होती है? बड़ी आसान फुल फॉर्म है इसकी। जो इसकी फुल फॉर्म है ना वो आप मुझे कमेंट्स में लिख के बताएँगे, और एक साथ एक और चीज बताएँगे कि सेबी कब इस्टेब्लिश हुआ था, कौन से ईयर में, राइट। चलिए ये आपका एक छोटा सा होमवर्क है जो आप कमेंट्स में जरूर लिखना। According to SEBI guidelines, a company will have to create debenture redemption reserve. ये आपको पता है ना क्या होता है डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व क्या होता है? हाँ, कितना equivalent to dash amount of percentage of debentures issued. ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसने ना, अम, पैसा मंगवाया बाय इशूइंग डिबेंचर्स, राइट। ऐसे ही अपनी कैपिटल वगैरह रेज करती है ना। जैसे मैंने 10 लाख, ठीक है, 10 लाख रुपए के डिबेंचर्स इशू मतलब मंगवाए हैं, इशू किए हैं, राइट, और लोगों ने दे भी दिए हैं उसके पैसे। मैं ना एक टाइम आने के बाद ना मुझे फॉर एग्जांपल ये सारे मेरे डिबेंचर्स थे रिडीमेबल, फॉर एग्जांपल रिडीमेबल मतलब एक टाइम पे वापस कर दूँगी मैं। क्वेश्चन बोलता है कि कितना डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व, ये जो होता है ना डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व, मतलब समय आने पे जो पैसा वापस करते हैं, जो इस खाते में पैसा आपका बचा होता है वो कितना होना चाहिए इस वैल्यू का जो आपने इनिशियली इशू किया है, कितना होता है? इट इज 25%। ठीक है, डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व आप सिर्फ मैक्सिमम 25% तक बना सकते हैं of the amount of debentures issued. इस केस में कितना होगा डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व में कितना आएगा? 10 लाख का 25% कर दो, हाउ मच? 2.5 लाख। Are you clear with this? ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बेसिक है और यही चीज़ याद करने वाली है, इसमें कुछ समझाने वाला लॉजिक नहीं है, ये आपको याद करना है। 25%, राइट। और मैंने आपको इसकी बेसिक सी अंडरस्टैंडिंग यहाँ पे प्रोवाइड कर दी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, 177th क्वेश्चन।
Which of the following items will be subtracted subtracted sorry from the net income when using the indirect method of calculating cash flows from operating activities? ये कैश फ्लो का क्वेश्चन आ गया है। Is it loss on sale of equipment, depreciation, profit on sale of land की both A and B? कौन सी आइटम माइनस होती है? ठीक है, चलो सोच के बताना। ये ये हर चीज हमने वैसे करी है, हर चीज करी है, भूल गए तो वो अलग बात है। चलो चेक करते हैं इसका आंसर क्या होगा। The answer of this question is C, profit on sale of land. देखो, which of the following items would be subtracted, मतलब ना नेट इनकम मेरे पास दी होगी जितनी भी है, इस नेट इनकम में से ना कुछ आइटम्स आप ऐड करते हैं जब कैश फ्लो बनाते हैं, राइट। कुछ आइटम्स आप ऐड करेंगे और कुछ आइटम्स आप लेस करते हैं, मतलब माइनस करते हैं। क्वेश्चन पूछता था नेट इनकम में से ऐसी कौन सी आइटम है, मतलब इन ऑप्शंस में से ऐसी कौन सी आइटम है जो लेस होती है। चलिए ये क्वेश्चन करने से पहले ना मैं आपको पूरा का पूरा फॉर्मेट समझाती हूँ क्या होता है कैश फ्लो का। पूरा तो नहीं बताऊंगी, पूरा तो हमने कैश फ्लो की क्लास में पढ़ा था जो मतलब अप्रोक्सीमेटली वन आवर की गई थी। आपको बस जो क्वेश्चन में पूछा गया ना बस उतनी इन्फॉर्मेशन आपको देती हूँ। चलो हाईलाइटर यूज करते हैं अभी। हम्म, ये दिख रहा है ना cash flow from operating activities, ये ये आपका है नेट प्रॉफिट। देखो इसमें कैसे निकलते हैं ऑपरेटिंग एक्टिविटीज से। सबसे पहले नेट प्रॉफिट जो क्वेश्चन में पूछा है, net profit before tax and extraordinary items, जो भी आपने टैक्स नहीं अभी तक कैलकुलेट किया, जो नेट प्रॉफिट आया ना प्रॉफिट एंड लॉस से, याद है ना प्रॉफिट एंड लॉस से नेट प्रॉफिट जो आया है वो उसको लिख दो आप यहाँ पे, राइट। उसके बाद ना आपको एडजस्टमेंट्स करनी होती है, मतलब या तो कुछ प्लस करते हैं या कुछ माइनस करते हैं। वो कौन सी आइटम्स को करते हैं जो नॉन कैश है और नॉन ऑपरेटिंग है। मैं आपको ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग दोबारा से दूंगी, ऑल्दो हमने अपनी क्लासेस में समझा है। ये देखिए, जब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं ना तो हम तमाम खर्चे माइनस करते हैं, तब जाके मेरा नेट प्रॉफिट आता है। आप एग्री करते हैं ना इस बात से, हम ऐसे ही फॉलो करते हैं हर चीज़। लेकिन जब कैश फ्लो बनाते हैं ना, कैश फ्लो बोलता है मैं सिर्फ वो आइटम्स प्लस करूंगा जो चीज़, जो प्रॉफिट मुझे कैश में रिसीव हुआ है। मैं सिर्फ वो आइटम्स माइनस करूंगा जिसका मैंने एक्चुअल में पैसा दिया है, मतलब कैश दिया है।
अब ना जैसे एक एग्जाम्पल है डेप्रिसिएशन, देखो डेप्रिसिएशन में क्या होता है, क्या आप किसी को पैसा दे रहे हैं? नहीं। डेप्रिसिएशन ना एक तरह का रिजर्व है जो आप अपने पास बनाते हैं। वो पैसा कहीं नहीं आप जाता, वो कैश कहीं नहीं जाता, वो आपके पास रहता है, लेकिन फिर भी वो प्रॉफिट एंड लॉस की एक्सपेंसेस साइड में शो होता है। देखो एक ऐसा खर्चा जो माइनस कर दिया लेकिन माइनस नहीं होना चाहिए था कैश फ्लो में, नहीं होना चाहिए था माइनस, जो पहले किया हुआ है, अब मैं उस खर्चे को क्या करूंगा, add, I will add back. कहानी समझ में आई आपको? देखो सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है, जो खर्चा कैश फ्लो नहीं मानता और प्रॉफिट एंड लॉस में पहले वो खर्चा माना गया है, अब कैश फ्लो नहीं मानता, वापस कर, एड बैक कर दो उसको प्रॉफिट में। बोलते मैं नहीं मानता, तुमने खर्चा किया तुम्हारी गलती है, मैं नहीं मानता, जो तुमने माइनस किया मैं उसको एड बैक करूंगा। My life my rules, cash flow बोलते हैं my life my rules. Okay देखो एक तो नॉन कैश हो गए एग्जाम्पल, दूसरा है non operating items. Non operating items जो आपकी डे टू डे बिजनेस के रिलेटेड नहीं है ना, सिर्फ वो ही, अगर वो खर्चा है जो डे टू डे बिजनेस का है तो वो माइनस करेंगे, अगर वो इनकम है जो डे टू डे बिजनेस की है तो वो ऐड होगी। इसके अलावा ना प्रॉफिट एंड लॉस में कई आइटम्स होती हैं, कई आइटम्स होती हैं जो जैसे ना loss on sale of land. अब loss on sale of land आपको पता है ये नॉन ऑपरेटिंग लॉस है, लेकिन फिर भी उसको प्रॉफिट एंड लॉस में माइनस किया जाता है। कैश में बोलता है हेलो ये चीज मेरे सामने नहीं चलेगी, तुमने क्यों माइनस किया, मैं नहीं मानता, मैं ऐड बैक करूंगा उसको, ऐड बैक। समझ में आ रहा है लॉजिक क्या है? Are you clear? चलो अब ना ये ये बेसिक सी अंडरस्टैंडिंग आपको दे दी, अब समझते हैं आइटम्स क्या लिखी हुई हैं। <clears throat> Have a look. Add करेंगे कौन कौन सी items, for example depreciation, because मैंने पहले ही फोकट पे इसको माइनस कर दिया था भाई, नहीं होती है माइनस कैश फ्लो में, एड बैक करो। गुडविल, पेटेंट्स या ट्रेडमार्क्स एमोर्टाइज कर दिया आपने, एमोर्टाइजेशन का मतलब पता है ना, डेप्रिसिएशन, लेकिन fixed assets, sorry intangible assets में डेप्रिसिएशन को एमोर्टाइजेशन बोलते हैं। तो वो भी अगर आपने माइनस किया था, एक्सपेंस लिया था ना, जैसे डेप्रिसिएशन होता है फिक्स्ड एसेट्स का, वैसे अमोर्टाइजेशन होता है इंटैंजिबल, इसको एड बैक करो। Interest on bank overdraft, cash credit, ये भी खर्चा आपने जो दिया था जो कि नॉन ऑपरेटिंग है, नॉन ऑपरेटिंग है, राइट, इसको क्यों माइनस किया, एड बैक करो। इंटरेस्ट ऑन बोरोइंग्स, ठीक है, डिबेंचर्स वगैरह पे, इसको भी एड बैक करो। क्यों माइनस किया, ये डे टू डे थोड़ी करते हैं एक्टिविटी, ये तो नॉन ऑपरेटिंग है, तुमने क्यों माइनस की प्रॉफिट एंड लॉस, मैं कैश फ्लो इसको एड बैक करूंगा। Writing off underwriting commission, share issue expenses, loss on sale of fixed assets, राइट। ये वापस एड बैक करोगे, बोलता है कि आए दिन थोड़ी लॉस होता है मेरे को फिक्स्ड एसेट में, मतलब मैं फिक्स्ड एसेट थोड़ी बेचने का मेरा काम है, वो नॉन ऑपरेटिंग है, मैं क्यों उस लॉस को माइनस करूँ, मैं एड बैक करूँगा, right. And increase in provision for doubtful debts, <clears throat> ये चीज भी आप एड बैक करते हैं। ओके, अब कुछ आइटम्स हैं जो माइनस होती हैं, माइनस देखते हैं कौन कौन सी होती हैं। इंटरेस्ट इनकम, मेरा बिजनेस का ना काम पता क्या है, फॉर एग्जांपल मेरा काम है चॉकलेट्स बेचने का, लेकिन ये इंटरेस्ट कहाँ से आ रही है? तो अगर मैंने ना फॉर एग्जांपल कोई शेयर्स वगैरह परचेज किए हैं ना, इन्वेस्टमेंट डाली है कहीं, तो वो इंटरेस्ट इनकम है। अब वो यार देखो, वो मेरे ऑपरेटिंग बिजनेस से तो रिलेटेड नहीं है ना, उसको क्यों तुमने ऐड किया था भाई, क्यों ऐड किया था, वो मेरे बिजनेस के रिलेटेड नहीं है, माइनस करो चलो। ऐसे ही डिविडेंड इनकम होती है, रेंटल इनकम है, राइट। गेन, अच्छा रेंटल इनकम में भी ये होता है कि आपका बिजनेस किस पर्पस के लिए है। Okay, gain on sale of fixed assets, अगर प्रॉफिट कमाया है ना सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट से, जो कि आपके बिजनेस का नहीं है, वो प्रॉफिट क्यों आपने लिखा, माइनस करो। ऐसे ही decrease in provision for doubtful debts, ये सारे कैलकुलेशन करके आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। ओके, अभी इतनी बात क्लियर है, चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं क्या था। Which of the following items would be subtracted, अच्छा माइनस कौन कौन सी होगी। Loss on sale of equipment, ये माइनस होगा कि ये प्लस होगा? ये तो प्लस होगा, ये तो लॉस आपने लिखा हुआ है, ऐड करेंगे। डेप्रिसिएशन क्या होती है, अगेन ये देखो ऐड होती है depreciation. Profit on sale of land, profit on sale of land क्या होता है, ये होती है माइनस। ठीक है जी, ये जो तीन लिखे हुए हैं ना, मैं इसको यहाँ पे हाईलाइट करती हूँ। कौन कौन सा है पहला, loss on sale of equipment, कहाँ दिख रहा है, ये रहा loss on sale of equipment, depreciation, ये लो डेप्रिसिएशन, और ये profit gain on sale of fixed assets. ये तीन खर्चों के बारे में और आपके इनकम के बारे में बात हो रखी है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अभी ये पूरा का पूरा फॉर्मेट है, मैंने कैश फ्लो की क्लास में आपको हर चीज बता रखी है, अगर नहीं देखी तो प्लीज देख लेना। ओके, चलिए आगे देखते हैं। Question number 178, Which of the following would be considered a cash flow item from a financing activity, right? इसमें से financing activity से कौन से related है cash flow? Cash outflow from purchasing bonds of another company, cash outflow from purchasing bonds of own company, cash flow to pay taxes, या both A and B.
चलो ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ये इजी है, बहुत बेसिक क्वेश्चन है। देखते हैं किन किन बच्चों में बेसिक अंडरस्टैंडिंग है। अगर नहीं हुआ ठीक, कोई बात नहीं, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर है अपना बी, फाइनेंसिंग एक्टिविटी। अरे इसका आंसर वन क्यों नहीं है, ये सवाल जरूर आएगा आपके माइंड में अगर गलत हुआ है तो। देखो कैश गया है क्योंकि आपने परचेज किए हैं बॉन्ड्स दूसरी कंपनी के। मुझे तो सबसे पहले एक बात का जवाब दें, अगर दूसरी कंपनी से, ये है आपकी कंपनी राइट, और ये है दूसरी कंपनी, आपने ना इस कंपनी के परचेज किए हैं, मतलब इस कंपनी के शेयर्स आपके पास आए हैं, तो ये तो आपके लिए क्या बन जाएगी, ये कौन सी एक्टिविटी है? This is my investing activity and not financing. समझ में आया डिफरेंस क्या है? अगर कैश आउटफ्लो होता है, मैं परचेज कर लेता हूँ खुद ही के बॉन्ड्स, जैसे ना मैंने आपको पिछले, अ, क्लासेस में बताया था एक बाय बैक होता है जब अपनी कंपनी शेयर्स खुद ही परचेज कर लेती है, ऐसे ही अगर बॉन्ड्स को खुद परचेज कर रही है वो, ये होगी फाइनेंसिंग, राइट। इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग में ना डिफरेंस है। कैश फ्लो की आइटम्स, सॉरी कैश फ्लो की क्लासेस में आपको और अच्छे से समझ आएगा, लेकिन फिर भी इस क्वेश्चन में जो मेंशन है मैंने आपको वो ज-, अ, बता दिया है। Cash outflow to pay taxes, ना ये बात भी नहीं है, इसका आंसर होगा बी। ये वाले बच्चे भी बहुत होंगे क्लास में जिन्होंने बोथ ए एंड बी किया नहीं, ध्यान रखिएगा डिफरेंस है दोनों स्टेटमेंट्स में। Are you clear with the question? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। 179, which of the following usually has a debit balance? Cash, bank loan, debentures क्या या अपना equ-, uh, owners equity? 10 seconds हैं आपके पास, बट मुझे लगता है आप जल्दी ही इस क्वेश्चन को बना पाएंगे। Okay, let's, um, solve the question. इस क्वेश्चन का आंसर है अपना कैश। ये बहुत बेसिक क्वेश्चन था, राइट। चलो मैं ना इसको अच्छे से समझाती हूँ। देखो, अ, ये ना सारी आइटम्स किसके रिलेटेड हैं? Cash, bank loan, debentures, owners equity. This is related to balance sheet, ठीक है। आपको पता है ना बैलेंस शीट में दो, दो डिविजन्स हैं बेसिकली अपनी, कौन कौन सी? इक्विटी एंड लायबिलिटीज, और दूसरी कौन सी है? एसेट्स। मैंने आपको ना क्लासेस में बहुत बार बोला है, ये जो अपने एसेट्स होते हैं ना, इनकी कौन सी नेचर होती है? डेबिट नेचर, राइट। और इक्विटी एंड लायबिलिटीज कौन सी नेचर का होता है? क्रेडिट नेचर का, ठीक है। अच्छा मुझे बताएं बैंक लोन कहाँ आता है, इक्विटी लायबिलिटी में कि एसेट्स में? बैंक लोन है, लोन है, सिर पे उधार है आपके, यहाँ पे आएगा।
डिबेंचर्स कहाँ आएंगे? यहाँ पे। नॉन करंट लायबिलिटी है ना, कुछ देर पहले आपने बताया। ओनर्स इक्विटी देखो, इक्विटी तो दे ही रखा है, ओनर्स इक्विटी सबसे ऊपर आती है। ये सारे के सारे अपना इक्विटी एंड लायबिलिटीज का पार्ट है, इसी वजह से इन तीनों का ना नेचर क्या होगा, क्रेडिट। लेकिन जो कैश है, देखो कैश किसका पार्ट है, अपने एसेट्स का। ये करंट एसेट का पार्ट है, ठीक है, नॉन करंट का नहीं है। करंट एसेट में आएगा कैश, करंट एसेट में लिख देती हूँ, वैसे यहाँ नहीं लिखते हैं लेकिन वैसे आपको बता रही हूँ। ऑलराइट, इसकी नेचर होती है अपनी डेबिट। तो क्वेश्चन यही पूछ रहा है, which of the following has a debit balance, किसका होगा? कैश का है अपना debit balance. Are you clear with the question? It is super super easy, right? Okay, चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं। You need to identify the main purpose to prepare trial balance. क्यों बनाया जाता है trial balance? To determine the cash balance, to determine arithmetical accuracy, to determine the financial position की ऑल ऑफ द अबव। ये लो, टाइम है आपका। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा अपना। The answer of this question is B, सिर्फ और सिर्फ डिटरमिन करना अरिथमेटिकल एक्यूरेसी। देखो the main purpose trial balance आपका ये, this is the main purpose, arithmetical accuracy. कोई गलती तो नहीं है कैलकुलेशन वगैरह में, याद है ना ट्रायल बैलेंस की क्लास हुई थी, मुझे बत-, बताएं फिर, सॉरी। आपका कैश बैलेंस कौन डिटरमिन करता है? कौन डिटरमिन करता है? कैश फ्लो, राइट। अच्छा, तो फिर फाइनेंशियल पोजीशन कौन बताता है? क्या फाइनेंशियल पोजीशन बैलेंस शीट बताएगा कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बताएगा? ये है दूसरा होमवर्क जो आप कमेंट्स में बताएंगे। फाइनेंशियल पोजीशन कौन बताता है? अगर आंसर्स आपके ठीक नहीं आए तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी फाइनेंशियल पोजीशन कौन बताता है, क्या बैलेंस शीट है कि प्रॉफिट एंड लॉस है। You have to tell this to me. और इसी के साथ चलिए क्लास एंड करते हैं। वी हैव कंप्लीटेड 180 क्वेश्चंस और जल्दी से हमारे 200 भी हो जाएंगे। एंड या कीप ऑन लर्निंग एवरीवन, ठीक है, डिस्ट्रैक्ट नहीं होना भी, काफ़ी पीक टाइम है पढ़ाई का और अच्छे से पढ़ना है, समझना है और अपनी लाइफ में आगे बढ़ना है। Alright, with this, thank you so much everyone for patiently listening to my class and we'll meet you super soon in next class. Thank you so much. Take care. Bye bye.